बाबू बाबू से बाबू हो गया करना, करते हुए मैं पड़ता था। उस से पहले में बिजनिस करता था। अपना हमारा बिजनिस था। अभी भी है। तो दिल्ली में तूसन का बहुत अच्छा पैसा मिल जाता है अब बिनिस्वाला दिवांग मेरा था तो मैं पड़ता था और तूसन भी लेता था उस समय लगबग आज से 25-30 साल पहले एक घंटा पढ़ाने का सवासो रुपे मिलता था सवासो रुपे बहुत बड़ी अमाउंट होती थी उस समय और अगर दो घंटे पढ़ा दिये किसी घर जागे तो धाइस रुपे हो गए आपकी पॉकिट पनी बहुत बड़िया हो गई खर्चा बहुत कम होता था था उस समय इस्कूटर से आना जाना या बाइक से आना जाना और उपर से खातेदारी अलग होती थी कॉफी, चाय, बिस्कूटर, काजू, बादाम रिच लोग पैसे वाले लोग हैं ऐसे ही एक पैसे वाले लोग यहाँ वैश्ट दिल्ली के अंदर जो पाकिस्तान से आये हुए पाकिस्तान जो छेतर है जब भारत में था तब महां से आये हुए क्योंकि जब बटवारा हुआ था तो जो शातिर और तेज लोग थे जो जागरुक लोग थे जो जागे रहते हैं उन्हें पता था आज की जेट में उसको refugee कह सकते हैं क्योंकि दिल्ली में तो refugee हों का बाजार गरम है बहुत सारे लोग हैं जो refugee हैं और सारे अरपती हैं क्योंकि सब नहीं आके हैं बिजनिस किया है पाद में कुछ सर्विस में भी आगे और नेतागरी में भी चले गे पॉलिटिक्स में चले गे वहां भी उन्होंने अच्छे पैसे कमाए हैं तो वो refugee family थी तो लड़का पढ़ता नहीं था मौज मस्ती वाला था किकिट बगरा बहुत खेलता था तो टूसन ब्यूरो से call आई कि आपको वहां टूसन पढ़ाना है मैं वहां टूसन पढ़ाना गया तो मैं अपना टूसन पढ़ाता था वो बाबू बीच में टूसन पढ़ाते समय कॉफी चाय जो डिमांड आपकी है पिस्ता बादाम जो भी बढ़िया से बढ़िया मिठाई है क्योंकि वो रिच लोग थे पैसे कोई कभी नहीं तो उनकी मिठाई भी बढ़िया होती थी दिल्ली की बैस वो ले के आता था तो मैं वहां चाय नास्तावगर करता था वो लड़का कभी-कभी आता था, कोई कभी नहीं आता था मेरा बड़ा प्रीय स्टुडेंट था, बहुत बड़िया था हमारे एस्टुडेंट के साथ अच्छे रहे है टीचर वाले और स्टुडेंट वाले कम रहे हैं और एक मेंटर वाले ज्यादा रहे हैं तो एक बार मैंने देखा कि बाबु को बहुत ज़ादा रफ तरीके से बोल रहे हैं बाबू को गाली भी बगते थे बाबू को जो जो से चिला के भी तो बाबू को इनमलियेट करते थे यानि कि बाबू को इस तरह से टीट करते थे कि बाबू का कोई अस्तित्वी नहीं है बाबु उनका नौकर था, पूरे 24 गंटे का नौकर, उनी के घर में रहता था सुबह उठता होगा तो सुबह से लेगर राब तक जब तक आखिरे आदम नहीं सोता होगा तब तक वो काम करता होगा और जब पहला आदमी उठता होगा तब उसकी सेवा में लग जाता होगा सारे काम उसके जुम्में ठक भी जाता होगा चटचडा भी जाता होगा तो गालियां भी खाता था सारी चाय वो औरत है या आदमी है सब उसको बहुत गंदित तरीके से बुलाते थे ये टीट करते थे मैं उसका वैवार देखता था क्योंगि वैवार देखने हैं ये अदत बच्पन से मेरे अंदर पहले से डबलब हो चुकी दिए तो एक दिन वो ललका था नहीं जिसको मैं पढ़ा रहा था बाबु मेरे लिए चाय वगर लेके आया तो मैंने बाबु से कहा कि बाबु तेरे को ये इतना बद्दा बद्दा बोलते हैं गाली भी देते हैं और ये तेरे को क्या क्या नहीं बोलते हैं तो उनकी सेवा में लगा रहता है तो तेरे को परिशानी नहीं होती तेरे अंदर कोई पीडा कोई तेरे अंदर छोड़ो या तेरे अंदर कोई इर्षा या जलन या बदला लेने का तेरे अंदर कुछ आता नहीं है क्या मेरी चुकि कि मैं भी एक तरह से उनका नोकर और बाबू भी नोकर बस इतना फरक था कि मैं इंट्लेक्शन नोकर था कुरकि मैं पढ़ाई के शक्त में था तो मेरी इक इज़त थी क्योंकि मैं गुरू था तो मुझे आप कहके बोला करते थे वो तमीज से बोल ते थे उनके बच्चे का कहीं पहुचा दूगा, मैं तो उनका टीचर हूँ, ये बात वो जानते थे, सभी जानते हैं, तो बाबू की आँख में थोड़े से आंसु आए और बाबू बोला कि मुझे बहुत बैसानी होती है, ऐसे ऐसे बोलते हैं, और मैं अपना काम बड़े से इसे करता हूँ, और ये मुझे जानवर कीता टीट करते हैं, तो मैंने का तू यहां पड़ा हुआ क्यों है, मजबूरी है, मेरे गाउं में काम नहीं है, मुझे पैसी जोत है, तो मैंने का तू अपनी इस कड़वा हाट को जलन को कैसे निकालता है, अब उसके आंखों के आंसु थोड़े से सूख और उसके चेरे पर थोड़ी सी चमक आई, क्यारा आप किसे कहेंगे तो नहीं, मैंने का मैं नहीं कहूंगा, क्यारा मैं इनकी चाय में थूख देता हूं, मैं इनके खाने में थूख देता हूं, मैं जब लेटिन करके आता हूं तो टट्टी के हाथ नहीं दोता, मैं बनाते बनाते हैं, अगर मेरा हाथ कहीं गंद की जिगा है, तो मैं गंदे से ही बना देता हूँ, खाना, आटा मैं ऐसे हाथों से मान देता हूँ, तो मैंने का, बाबू, अगर किसी ने तुझे पकड़ लिया, क्यारा क्या कर लेगे, मेरी नौकी चली जाएगी, कोई और मिल जाएगी, इन पर काम तो होने से रहा, तो मैंने का, जब तु मेरी चाय लाता है, तो क्या उसमें भी ऐसी करता है, क्यार नहीं, जो चाय मैं आपको देता हूँ, आपने वही चाय पी नहीं है, आपने कप नहीं बदलना है, कप बदलोगे तो जुम्मेदारी आपकी, जो आपको पगड़ा दिया, वो आपका, बा ये अपना कहीं न कहीं बदला ले लेते हैं, खाने में थूखके, चाय में थूखके, या लेटिन की हाथ ना दोके, या काम को खराब करके, या पैटॉल बेचके, या गाड़ी तोड़के, या गाड़ी का एक्षजर्ण करके, या कोई सामान को, छोटे मुने सामान को उध अगर आप गाली दोगे तो गाली का रिटन गाली मिलेगा ही क्योंकि बाबु ने विपस्टना तपस्चा साधर नहीं किये बाबु एक नौकर है बाबु नहीं जानता बाबु ये जानता है कि जैसा वहवार किया है उसके अंदर वैसा ही आएगा और वो वैसा ही बताएगा वैसा ही करेगा तो बाबू जैसे हजारों लाकों करोडों लोग हैं जो किसी ना किसी तरीके से अपने मन को ठंडा ठीक कर लेते हैं काम बिगाड़ कर इसलिए अगर आप उनसे इविशा रखेंगे जिनसे काम ले रहे हैं अपने एंप्लोई से तो ये गारंटी है कि वो आप से उससे ज़्यादा बदला ले लेंगे क्योंकि उनको समझ नहीं है अगर आप में समझ नहीं है उनसे अच्छा व्यवार करनेगी उनको उनके मेहनत का पैसा देने की तो उनमें तो बिलकुल ही समझ नहीं है उनकी तो समझ का क्योंकि अगर उनमें समझ होती तो वो आपकी नौकर नहीं होते हैं अगर उनमें समझ होती तो वो आपकी गाली नहीं खा रहे होते तो इसलिए ये ध्यान रखे जैसा भगवान बुद्धने कहा था कि वेर से वेर सांत नहीं होता दुस्मनी से दुस्मनी सांत नहीं होती कटोता से कटोता सांथ नहीं होती कठोता से कठोता सांथ नहीं होती अगर आप misbehave करेंगे गाली बखेंगे तो उससे आपको return में गाली ही मिलेगी रूप बदल जाएगा समय बदल जाएगा तरीका बदल जाएगा आपको ज़्यादा नुक्सान भी हो सकता है तोकि बड़े बड़े छेत्रों में ऐसा भी देखा गया है कि नौकर कतल करके भी चले जाते हैं लूट के भी चले जाते हैं वो इसी गिर्णा का इसी विश्वा का पेड़ाम है जो वैवार आप पूरे जीवन उनको देते हैं उस वैवार के बडले को एकटा करके सारा वैवार आपको एक दिन दे जाते हैं इसलिए पूरी दुनिया के अंदर आशान्ती का लेवल बढ़ता जा रहा है इसको शान्त करने का एकी तरीका है कि आप भगवान बुद्ध की विपशना करें साधना करें और अपने एंपलोई को आदमी समझें उसको उसका हक दें उसके परिवार को दें ताकि वो जितना स्वास्ता रहेगा जितना पढ़ेगा जितना अच्छा रहेगा उतनी अच्छी आपकी सेवा भी करेगा धन्यवाद आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पर चला सकते हैं, अपनी नाम से चला सकते हैं, इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है, आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम सब का है, हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है, या महापुर्सो का है, उन्ही की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद धन्यवाद भाद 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 भा खंखं शरनं कर्चा